नमस्कार, आप देख रहे हैं RASHTRA KHABAR। मैं हूं आपके साथ ज्योति सिंह। कहीं जीत का जश्न तो कहीं हार की लकीरें, उड़ रहे गुलाल, बज रहे ढोल नगाड़े। राजस्थान पंचायत राज चुनाव के परिणाम के बाद जनता द्वारा चुने सरपंचों में खुशी की लहर। चारों ओर जहां जीते हुए सरपंचों के लिए खुशी का माहौल है, तो वहीं कार्यकर्ता अपने अंदाज में खुशी के इजहार करने में लगे हुए हैं। इसी खुशी के चार चांद लगाने के लिए RASHTRA KHABAR की टीम पहुंची है धरातल पर, क्योंकि जनता ने चुना है गांव का मुखिया, जनता ने बनाई है गांव की सरकार। क्या रहेंगे सरपंच के गांव विकास के वादे, किसे देंगे जीत का श्रेय? देखिए RASHTRA KHABAR में जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधियों की सोच ग्राम पंचायत के प्रति।
नमस्कार, RASHTRA KHABAR की टीम आज ग्राम पंचायत झोर पहुंची है और आज हमारे साथ खास मुलाकात में वहां के नवनिर्वाचित सरपंच प्रतिनिधि और उप सरपंच शिवचरण सिंह। तो इनसे हम जानना चाहेंगे इनका जो चुनाव है वो कैसा है और किन कैसा रहा और किन किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ा है। तो सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
तो सर, हम पूछना आपसे चाहेंगे कि इस बार आपका चुनाव कैसे रहा है और आपके क्या मुद्दे थे इस बार सर?
बस एक केवल मात्र विकास ही मुद्दा था और मेरे साहब ने पूरा विपक्ष पूरी जोर कोशिश की उन्होंने, साम दाम दंड भेद सारे अपनाए, मगर पहले मैं सरपंच था, मेरे, मेरे काम को लोगों ने देखा और मेरे ऊपर विश्वास किया।
जी। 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 जी।
गत बार मेरे को 400 वोटों से जिताया था, इस बार डबल वोटों से जिताया है और इतिहास रचा है।
जी। अच्छा। अच्छा, ये आपके मुख्य उद्देश्य थे और आपने जो भी आपके राजनीतिक कैरियर सर आपका क्या होगा इस बार? इससे पहले आपने कितने चुनाव लड़े हैं और कितने हारे और कितने जीते सर?
नहीं, मैंने तो फर्स्ट एक पहले सरपंच का चुनाव लड़ा था, इस बार ये उप सरपंच का चुनाव लड़ा।
जी। जी।
अभी तक सभी चुनावों में जीत मिली है।
जी।
कॉलेज में भी मैं महासचिव था, हाँ, वहाँ पे भी मैं जीता हूँ।
अच्छा।
अभी तक हार किसी में मिली नहीं है।
जी।
हमेशा जनता का सहयोग मिलता है।
जी।
बहुत अच्छे लोग हैं मेरी पंचायत के। गत वर्ष जो भी मैंने 26-27 करोड़ के काम करवाए थे, आज मेरी पंचायत में आप घूम के देखोगे तो एक भी काश्तकार के खेत पर ऐसा रास्ता नहीं मिलेगा जहाँ पे आपकी यह गाड़ी नहीं जाती, वो फोर व्हीलर।
जी। जी।
सारे पुलिये बनाए, पेयजल की लगभग लगभग सभी गाँव में नल से पानी की सप्लाई चल रही चल रही है, मीठा पानी पी रहे हैं।
हाँ जी।
जहाँ पे मीठा पानी नहीं है, फ्लोराइड युक्त पानी है, वहाँ पे हमने विभाग से तथा ग्राम पंचायत से दोनों से दोनों के मद से और मगरा योजना से सभी जगह फिल्टर लगाए, आरओ लगाए, स्कूलों में भी आरओ लगाए, फिल्टर लगाए।
जी।
हर स्कूल में हमने काम कराने की कोशिश की। हर स्कूल में दो कमरे हमने डीएमएफटी फंड से एमएलए साहब से और सांसद साहब से कह के लिए। एमएलए साहब और सांसद साहब का बहुत अच्छा सहयोग है। मॉडल पंचायत को विकसित करने चाह रहे हैं अभी हम। इसमें अभी सात रोडें गत बार हमने बनाई है, डम्बर रोड सात, गौरवपथ बना है और एक हॉस्पिटल बना है, पशु औषधालय अभी स्वीकृत है, पर सरकार की नीतियों के कारण अभी तक उसका काम चालू नहीं हो पा रहा है।
जी। जी। अच्छा। अच्छा, यानी कि जो भी ये जो आज आप अभी जो आपने काम गिनवाए, जो भी विकास बताया है, ये लगभग आपके कार्यकाल में हुआ है।
ये सारे मेरे कार्यकाल में हुए, पाँच साल विगत पाँच जो साल थे उसमें हुए।
जी।
अभी जो हम एक शमशान घाट बना रहे हैं, मॉडल शमशान घाट है।
जी। जी।
राजस्थान में सरकारी पैसों से बना हुआ एक भी शमशान घाट ऐसा नहीं है, वो एक मॉडल शमशान घाट है।
जी।
इसमें एमएलए फंड, एमपी फंड और अन्य पंचायत के फंड, गुरु गोलकर योजना और अन्य जो भी फंड है उन उनसे पैसा लेके वो जो बना रहे हैं और इको फ्रेंडली शमशान घाट बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। तो सरपंच साहब, आप पूर्व में सरपंच हो, वैसे अनुभवी भी हो और पढ़े लिखे भी हो, तो सरपंच साहब आप पूछना चाहेंगे आपसे भी शिक्षा का स्तर अपनी पंचायत के अंदर कैसा चल रहा है और विद्यालयों में क्या ध्यान देते हो सर आप?
हमारे यहाँ पे शिक्षा का स्तर थोड़ा कमज़ोर है, मगर मेरे कार्यकाल में मुरडा गांव में जो आठवीं स्कूल थी उसको हमने क्रमोन्नत कराई, दसवीं तक कराई। अभी आप उसमें जाके देखोगे तो 400 बच्चों का एडमिशन हुआ है, 400 बच्चों का।
जी।
उसी के बाद मेरे पास गांव उलपुरा जो है सेकंड ग्राउंड, उसके अंदर हमारे आठवीं तक स्कूल है, वो जिले की टॉप स्कूल है, हर लड़की इंग्लिश में आपसे बात कर पाएगी, ठीक है।
हाँ जी। क्या बात है।
उसके बाद बड़ी स्कूल हमारे जोर है, आ, उसमें स्टाफ पूरा है और अच्छी पढ़ाई है, चल रही है।
जी।
पूरा फोकस है कि हमारे यहाँ से अच्छे बच्चे पढ़े, आगे बढ़े।
जी।
और
आपकी यही कामना है। बहुत अच्छी बात है सरपंच साहब, आपने कहा है कि जो भी गांव की बच्ची है वो पढ़ी लिखी होनी चाहिए। तो सरपंच साहब साफ सफाई की अपने बात करते हैं तो स्वच्छता कितनी जरूरी है अपनी पंचायत के अंदर?
स्वच्छता बहुत ज़रूरी है। मोदी जी का भी देखो एक अहम, एक पहला प्रधानमंत्री जो आया है भारत में, उसने स्वच्छता को लेके कोई बात रखी है, तो अपना भी एक फर्ज बनता है। ग्राम पंचायत सबसे नीचे की कड़ी है और ग्रामीण इलाके से आते हैं, तो सबसे पहले स्वच्छता वहीं से चालू होनी चाहिए।
जी।
वैसे हमारे यहाँ पे आप पूरी पंचायत में घूमोगे आपको कोई गंदगी नहीं मिलेगी, एक दो जगह छोड़ के।
जी। जी।
हमने मॉडल शौचालय भी बना रखे हैं। अभी अगर आप ये है इधर, अभी आप इसका अगर वीडियो रिकॉर्डिंग करनी चाहे तो कर सकोगे। ऐसी पंचायत में कहीं वीडियो आपको शौचालय नहीं मिलेगा, मॉडल शौचालय ग्राम।
जी।
और हमारी स्कूलों में भी हमने पंचायत के फंड से शौचालय बनाए हैं।
अच्छा।
उसके बाद जो व्यक्तिगत शौचालय भी हमने लगभग लगभग हमारी ग्राम पंचायत नब्बे परसेंट लोग शौचालय का उपयोग कर रहे हैं।
क्या बात है सरपंच साहब, बहुत अच्छी पहल की आपने, पहले भी साफ सफाई अच्छी है और आगे भी पाँच साल है, इसमें भी साफ सफाई और जो भी स्वच्छता के बारे में काफ़ी ध्यान दिया जाएगा। तो सरपंच साहब बात करते हैं राजस्थान सरकार और केंद्र सरकार की योजनाओं की बात करते हैं, तो ऐसा कोई परिवार है जो आज तक वंचित चलता आ रहा हो, जो पात्र परिवार हो, ऐसे कुछ सामने आ रहे हैं आपके?
मैं देखो, ये जो सरकार अभी आई ना, नई नई जो सरकार चुन के आई, लोगों का अरमान थे, इस सरकार को लोगों ने चुना, मगर इसने एक रुपये का काम नहीं किया इस सरकार ने।
जी।
पंचायतों के काम सारे ठप पड़े हुए हैं, सारे डीएमएफटी के जो फंड है, हमारे राजसमंद, अकेला राजसमंद जिले में 800 करोड़ का जो फंड है इन्होंने रोक रखा है। मेरी ग्राम पंचायत में तीन करोड़ के काम डीएमएफटी के फंड सरकार ने रोक रखे हैं।
अच्छा।
उसके बाद में पंचायत राज में भी इन्होंने इतनी व्यवधान ये पैदा कर रही सरकार कि आगे आने वाले सरपंच को काम करना बहुत मुश्किल होगा। ये जो भी फंड आ रहे हैं पीडी खाते में डाल रहे हैं, और पीडी खाते में जो फंड आएगा वो भ्रष्टाचार को ये और बढ़ावा दे रहे हैं कि ये पीडी खाते से आएगा और ये एक चैनल में होकर फंड आएगा, इससे बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार बढ़ेगा।
यानी कि इसमें जो बिचौलिया है वो और जोड़ा गया इसमें।
बिचौलिया और जोड़ दिया सरकार ने इसमें।
तो सर आप जीत का श्रेय किसको देना चाहोगे सर?
जीत का सरा जनता को है और विकास को जीत का श्रेय जाता है सर।
जी। तो सर जीत की खुशी में जनता का आभार किस प्रकार से व्यक्त करना चाहते हो आप?
जनता को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। इसी तरह मेरा साथ आप निभाते रहो और जब भी मेरे लायक कोई भी काम हो आप आधी रात में मुझे बुलाना, मैं आपके लिए तैयार हूँ। और यह आभार तो चुनाव तो होते रहेंगे, मगर ज़िंदगी भर इस बार आपने मेरी माँ को जीता है, बहुत भारी मतों से जीता है, इसलिए मैं आया आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगा।
तो सरपंच साहब नशे के खिलाफ कोई आवाज़ रहेगी आपकी?
नशे के खिलाफ भी हम मुहिम चला रहे हैं पंचायत में, कैंप लगाते हैं समय समय पर प्राइवेट कंपनियों से, और इसमें भी हम काफ़ी हमारी पंचायत में शराब का बहुत कम चलन है, थोड़ा बहुत अफीम और तंबाकू का चलन है, उसे भी हम अंकुश लगाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी, ये आपकी पहल है।
मगर हाँ, जो राजस्थान सरकार ने भी मादक पदार्थ मादक अधिनियम में 25 परसेंट की बढ़ोतरी की है, यह जनता के लिए बहुत घातक साबित होगी।
अच्छा।
घातक सरकार ने कहा पच्चीस परसेंट शराब बढ़ाओ, सरकार के द्वारा शराब बेची जाएगी तो बहुत सारे एक्सीडेंट के मामले भी बढ़ेंगे, लोगों में द्वेषता की भावना भी बढ़ेगी और मुकदमों की भरमार लग जाएगी थानों में।
जी। राइट। अच्छा, यानी कि जो शराब जो बढ़ोतरी हुई है वो गलत है। तो अभी बात हुई है सरपंच साहब से, इन्होंने कहा भी ग्राम पंचायत के अंदर जो भी जटिल मुद्दे हैं, पुराने काम है, जो भी पात्र परिवार है वंचित चल रहे हैं, उनको जल्द से जल्द लाभ दिया जाएगा। देखते रहे RASHTRA KHABAR.